हेलो फेंड्स मेरा नाम है जाबिर अनसारी गाइस आज के स्टूडियो में आप लोग को बताने वाले राजस्थान हाई कोड के दौरा दोस्तो वेकंसे जारी की गई इसमें आपको ट्रांसलेटर की वेकंसे मिल जाएगी फ्रांक को कैसे अपलाई करना है आपके पास क्या qualification होनी चाहिए male and female candidate इस form को अपलाई करेंगे की नहीं करेंगे आल ओवर इंडिया के तो इस वेकंसे बास करेंगे पूरा जो डिटेल से दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे चलिए दोस्तों वीडियों स्टार्ट करते हैं इस form के detail के बारे में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यह जो आपकी भरती जारी की गई है राजस्थान हाई कोट के दोरह वेकंसी जारी कियागी इसमें आपको translator की वेकंसी मिल जाएगी form को जो apply करने का date यहाँ पे आपको मिलेगा यह देख सकते हैं आपका जो date जारी किया गए 10 फरवरी से यह form आपका online के माध्यम से होगा apply इसका जो last date रहेगा 5 March 2020 तक आप इस form को करेंगे apply जो भी candidate fee payment करना चाहेंगे वो 6 March 2020 तक fee payment कर सकते हैं admit card और exam date दोनों notified सुन बताई गई है application जो fee रहेगा जेनरल OBC और EWS के candidate 500 रुपीज fee payment करेंगे SCHT candidate जो fee payment करेंगे 350 रुपीज आपको fee payment करना पड़ेगा fee जो यहाँ पे दोस्तों payment करने का mode है आप रजस्थान के E-Mitra के द्वारा fee payment कर सकते हैं या आप debit card, credit card या need banking के द्वारा आप fee payment कर सकते हैं जो की online के mode से आप fee payment करेंगे दोस्तों यहाँ पे जो आपकी age लिजाएगी 1 January 2021 से आपका age लिया जाएगा minimum 18 वर्स होनी चाहिए maximum 40 साल आपकी यहाँ पे age मांगी गई है टोटल जो इसमें दोस्तों पोस्ट जारी की गई है 15 पोस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा translator की यहाँ पे vacancy post name जारी की गई है category वाई दोस्तों यहाँ पे हम पोस्ट के बारें बात करें general candidate के लिए 8 post जारी की गई है EWS candidate के लिए 1 post जारी की गई है OBC candidate के लिए 3 post जारी की गई है और SC candidate के लिए 2 post HT candidate के लिए यहाँ पे एक post जारी की गई है दोस्तों यह form आप लोग को कैसे apply करना है online के mode से यह form apply करना है male and female candidates इस form को करेंगे apply यहाँ पे देख सकते है आल ओवर इंडिया की candidates फॉर्म को कर सकते हैं यहाँ पे दोस्तो जो आपके salary रहेगी matrix label जो है आपका 10 है इसमें आपको 33,800 से 1,6,700 रुपीज पर मंत यहाँ पे आपको मिलेगा salary job location जो रहेगा दोस्तो राजस्थान रहेगा अगर आपका हो जाएगा selection तो आपको राजस्थान में यह job करनी पड़ेगी qualification क्या होनी चाहिए सबसे important दोस्तो आपके पास master degree का qualification होनी चाहिए English subject अनिवारे रूप से होनी चाहिए आपके qualification में जहाँ भी दोस्तो selection जो mode रहेगा आपका सबसे पहले written exam होगा उसके बाद interview होने के बाद आपका होगा selection इस post को apply करने के लिए आपके पास जो documents की जरूद पड़ेगी photograph, signature, qualification, certificate की जरूद पड़ेगी कैसे apply करना है guys बिल्कुल नीचे आना है आपको यहाँ पे important link मिल जाएगा link जो है वो अभी activate नहीं है यहाँ पे आप देख सेते हैं जैसे आप click करेंगे इनके official page पे जाएंगे अगर registration पे आप click करते हैं बिल्कुल आप राजस्तान के official page पे जाएंगे यहाँ पे जो भी details अगर आप लोग check करना चाहेंगे तो यहाँ पे आप check कर सकते हैं अभी जो दोस्तो form apply करने का page है वो अभी activate नहीं है इसलिए यहाँ पे कुछ इस प्रकार दोस्तो यहाँ पे so कराए जा रही है जैसे दोस्तो link activate हो जाएगा तो यहाँ पे को click here का option मिल जाएगा और यहाँ पे दोस्तो अगर आप notification को check करना चाहेंगे तो बिल्कुल यहाँ पे click करके आप notification को check करेंगे official website के यहाँ पे click करके आप check कर सकते हैं so guys इस वीडियो में बस इतना है आप लोग को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज यहाँ वीडियो को लाइक कर दिजिएगा अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को कर दिजिएगा अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को भी तक सबस्क्राइब ने किया गाईस तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा हम आप से मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गाईस हमें दीजिए इजाज़त बाई बाई